मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। Ehsaas Program 13000 की न्यू अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रही है। आज की सबसे बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। जिन लोगों को नई किस्त का इंतजार था उनके लिए बड़ी खुशखबरी सामने आ चुकी है, क्योंकि आपको जितने भी यहाँ से अपडेट मिलती है वो सौ फीसद दुरुस्त दी जाती है। Ehsaas Program 13000 की नई किस्त जारी हो चुकी है। आज की वीडियो में आपको बताने जा रही है ये किस्त आपको किस तारीख से मिलना शुरू हो जाएगी और ये कब तक मिलती रहेगी। और जो लोग नाअहल हो चुके थे और जिनका जांच पड़ताल का मसला अभी भी फंसा हुआ है, क्या उनको भी ये किस्त मिल पाएगी? एहसास कफालत प्रोग्राम और बेनजीर प्रोग्राम के वो तमाम लोग और जो अफराद नए सर्वे के जरिए रजिस्टर हुए हैं उनको ये नई किस्त कैसे मिल पाएगी? उससे पहले कि हम वीडियो का आगाज करें, आपसे हम गुजारिश कर रहे हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के निशान को भी दबा दें। जी हाँ, तो Ehsaas Program की सबसे बड़ी अपडेट आपको देने जा रहे हैं। जिन लोगों ने अपनी नई रजिस्ट्रेशन करवाई है और वो भी चाहते हैं कि इस इमदाद को हासिल किया जाए, तो उनको बताते चले, इस दौरान आपको जांच पड़ताल का बताया जा रहा है या आपको ये भी बताया जा रहा है कि आप 2021 के सर्वे में मौजूद नहीं हैं, तो ऐसे तमाम अफराद को घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आपने अपने रजिस्ट्रेशन करवा ली है, अब आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एहसास के रजिस्ट्रेशन में जितने भी लोग शामिल हुए हैं उनकी तादाद इतना ज्यादा बढ़ चुकी है। एहसास के जितने भी नुमाइंदगान हैं वो आपकी मुकम्मल डेटे की छानबीन कर रहे हैं। तमाम लोगों की छानबीन एक दफा नहीं हो सकती, इसका जितना भी प्रोसेस है वो मरहलावार ही मुकम्मल किया जाता है। अगर आप ये चाहते हैं कि आज हमने रजिस्ट्रेशन करवाई है, कल हमें अहल कर दिया जाए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आपको छह से आठ माह तक का इंतजार करना पड़ेगा। और दूसरी बड़ी अपडेट ये है कि अब एहसास कफालत और बेनजीर प्रोग्राम वालों को ये नई किस्त मिलने जा रही है। हुकूमत पाकिस्तान ने तेरह हजार की इमदाद को जितने भी खवातीन अहल हैं उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी गई है। और तीसरी बड़ी खबर ये है, नौ और दस मार्च से आपको नई किस्त मिलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि अजला की तादाद काफी ज्यादा है। जो अजला बाकी बच जाएंगे उनको भी नई किस्त पंद्रह मार्च के बाद देने का आगाज कर दिया जाएगा। और आपको ये भी बताते चलें, ये किस्त आपको जून के महीने तक मिलती रहेगी। जो लोग नई रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं, अगर वो फिलहाल अहल नहीं है, जून के महीने तक अहल हो जाते हैं, तो उन तमाम अफराद को भी ये इमदाद लाजमी मिल पाएगी। वीडियो के अख्ताम पर वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।